नमस्कार, स्वागत थे आप सभी का हमारी चैनल पर आज हम आपको कुछ आयरविदे को पायों के बारे में बताएंगे जिससे आप थायरेट की समस्या को दूर कर सकते हैं टेंशन, खाने में आयोडीन की कमी या जादा इस्तिमाल दवाओं के साइड डिफेट के अलावा अगर परिवार में किसी को पहले से थायरेट की समस्या है तो भी इसके होने की संभावना जादा रहती है पुरुषों से जादा मही लाएं इस रोग का शिकार होती हैं जिसकी वज़े से कई तरह की दूसरी बिमारियों के होने का भी खत्रा बना रहता है तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं कि इस बिमारी को आयरवेदे को पायो द्वारग कैसे दूर किया जा सकता है सबसे पहले एकने विदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आये हैं क्रप्या हमारे चैनल की सदसिता जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें हमारे द्वारदी गई जानकारी को रोज देख पाएं और उनसे फाइदा भी उठा सकें साथी सही चैनकारी के लिए इसे अंतितक जरूर देखिएगा थारड ठीक करने के लिए हम शीग्रूपत्र, कांचनार, पुनर नर्वा के काड़ों का प्रयोग कर सकते हैं काड़ों का प्रयोग करने के लिए हमें 30-50 मिलिग्राम काड़ा खाली पेट लेना चाहिए जलकुम्भी, अश्विगंधा या विभीतकी का पेस्ट गाटर के उपर लगाएं पेस्ट को तब तक लगाना है जब तक की सूजन कमना हो जाए रोक से पीडित इनी पौधों के स्वरस का प्रयोग भी कर सकते हैं अलसी के एक चम्मच चूर्ण का प्रयोग इस बिमारी में आप कर सकते हैं इस बिमारी में नारियल का तेल का प्रयोग भी आप कर सकते हैं एक से दो चम्मश नारिल का तेल गुनगुने दूद के साथ में खाली पेट सुब़ शाम लेने से भी इस रोग में फाइदा होता है इस बिमारी में विभीति का का चूर्ण, अश्वगंधा का चूर्ण और पुशकर बूर्ण का चूर्ण भी तीन ग्राम शेहद के साथ में या गुन गुने पानी के साथ में दिन में दो बारा प्रयोग कर सकते हैं इस बिमारी में धनिय का पानी भी पी सकते हैं धनिय के पानी को बनाने के लिए शाम को तांबे के बटन में पानी लेकर उसमें एक से दो चमच धनिय को भिगो दें और सुबह इसे अच्छी तरह से मसल कर छान कर धीरे धीरे पीने से फायदा होगा इस बिमारी में पंच कर्मा की क्रियाएं जिसमें शिरो अभ्यमगम, पाद अभ्यमगम, शिरोधारा वस्ती, विरेचन, उद्दर्तन और गले के शेत्र या थारेट ग्रंती पर हम धारा कर सकते हैं इसमें नस्यम को हम घर पर भी कर सकते हैं नस्यम करने के लिए गाय के गी को दो दो बून पिगला के हम नाक में डालने से इस बिमारी में लाब मिल सकता है तो दोस्तों यदि आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट सरूर कीजेगा इसे देखने के लिए आप सबी को बहुत बहुत धन्यवाद